अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी chicken angara की बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस रेसिपी। इसे अगर आप एक बार घर पे बना लेंगे तो होटल से, रेस्टोरेंट से लाना बिल्कुल भी भूल जाएंगे। इतनी लाजवाब ये chicken angara बन के तैयार होती है। तो इस रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिएगा तो आपकी भी chicken angara एकदम परफेक्ट बन के तैयार होंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो chicken angara बनाने के लिए यहाँ पर हमें सबसे पहले एक पेस्ट तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर दो मीडियम साइज़ का प्याज लिया है मैंने, जिसे फाइन चॉप कर लिया है और उसे गोल्डन फ्राई कर लिया है। दस बादाम लिए हैं, दस काजू लिए हैं यहाँ पे। अगर आपके पास अवेलेबल है तो लें, ना तो वरना दोनों में से कोई एक भी ले सकते हैं। और अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। बस इसे डालने से ग्रेवी में जो है एक रिचनेस आती है, ग्रेवी का जो टेस्ट इन्हेंस हो जाता है। बट आप इसके बिना भी बना सकते हैं। तो इसे मैंने मिक्सी के जार में ऐड कर दिया है। थोड़ा सा इसमें पानी डाल के इसका अच्छा सा स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेना है हमें। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लिया इसे। कितना स्मूथ हमारा पेस्ट तैयार हो गया है। तो इसे एक साइड पे रख देते हैं, इसके आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे chicken angara का एक, एक स्पेशल मसाला हम तैयार करेंगे जो इसके ग्रेवी में चार चांद लगा देगा। तो यहाँ पे दो बड़ा चम्मच मैंने धनिया लिया है, साबुत धनिया। छः से सात मैंने यहाँ पे सूखी लाल मिर्च ली है। एक, एक छोटे चम्मच हम यहाँ पे साबुत ज़ीरा लेंगे, सफ़ेद ज़ीरा। और यहाँ पे चार से पाँच छोटी इलायची है। दो इंच मैंने यहाँ पे दालचीनी का टुकड़ा लिया है। और एक छोटा चम्मच काली मिर्च लेंगे हम। अब जो है चार से पाँच यहाँ पे हमें लौंग ले लेना है और इन सभी को हमें ड्राई रोस्ट कर लेना है। इन इन सब की वजह से जो हमारे chicken angara है इतने फ्लेवरफुल बनेंगे, इतनी टेस्टी बनेगी, इसकी ग्रेवी इतनी। तो इसे हमें थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लेना है और बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे हमें ड्राई रोस्ट करना है। बस इतना ही हमें करना है ताकि जो इसमें मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए। तो बहुत अच्छा सा ये हमारा रोस्ट हो चुका है। अब इसे मिक्सी के जार में ऐड करके इसका एक पाउडर बना लेंगे। अगर आपको पाउडर बनाने में परेशानी हो तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसका आप पेस्ट भी बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे तो पाउडर ही बना रही हूँ। तो अब इसमें पूरा ऐड कर देंगे। उसके बाद इसे हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे ताकि ये एकदम एकदम पाउडर बन जाए। तो देखिए मैंने बहुत अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। यह हमारा बहुत ही फ्लेवरफुल मसाला बन के तैयार हो गया। इसे एक साइड पे हम रख देंगे। हम अपने चिकन को मैरिनेट कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक के जी चिकन लिया जिसे मैंने अच्छे से वॉश करके छन्नी में रख दिया ताकि पानी वगैरह जो एकदम बिल्कुल भी इसमें ना हो। तो दो छोटे चम्मच इसमें हम नमक ऐड कर देंगे। आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर दीजिएगा। दो छोटे चम्मच इसमें कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर देंगे। और रेगुलर लाल तीखी वाली लाल मिर्च मैं इसमें ऐड नहीं करी क्योंकि मैंने लाल मिर्च को ग्राइंड किया है। एक बड़ा चम्मच इसमें हम लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे और एक बड़ा चम्मच इसमें हम अदरक का पेस्ट ऐड कर देंगे और एक छोटे चम्मच इसमें हम कसूरी मेथी ऐड करेंगे।
और एक कप मैंने दही लिया है। दही जो है बिल्कुल खट्टी नहीं है, नॉर्मल दही है। और एक पिंच इसमें हम फूड कलर ऐड करेंगे। chicken angara में फूड कलर डाला जाता है, तो एक पिंच के करीब मैंने ऐड कर दिया है। और दही को कभी भी यूज़ कीजिएगा तो इसे अच्छे से पहले फेंट लीजिएगा, उसके बाद इसमें ऐड कीजिएगा। और यहाँ पे जो मैंने मसाला बनाया था इसमें पूरा ही इसमें हम ऐड कर देंगे और इन सबको खूब अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, खूब अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेंगे और इसे एक घंटे के लिए हम कवर करके मैरिनेट कर लेंगे। अगर आपके पास टाइम हो, अगले दिन आपको बनाना हो तो ओवरनाइट के लिए इसे मैरिनेट करके फ्रिज में रख दीजिएगा, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो इसे हम कवर कर देंगे और एक घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे। कम से कम इसे एक घंटे के लिए मैरिनेट ज़रूर से कीजिएगा। और टाइम अगर कम हो तो कम से कम आधे घंटे के लिए इसे ज़रूर से मैरिनेट कर लीजिए। तो एक घंटा हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पे मैंने एक पॉट में आधा कप तेल ऐड किया है। तेल ये वही तेल लिया है मैंने जिसमें मैंने प्याज को फ्राई किया था। जो तेल है वो बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल तेल होता है क्योंकि मैंने इसमें प्याज को फ्राई किया है। तो अब इसमें क्या करेंगे, तेल जब गर्म हो जाएगा तो इसमें हम अपने पूरे मैरिनेट किए हुए चिकन को ऐड कर देंगे। कोशिश कीजिएगा कि आप वही तेल यूज़ करें जिसमें आपने प्याज को फ्राई किया है। तो इसे अब क्या करेंगे कि हमें बहुत अच्छे से इसे भूनना है। यहाँ पे कम से कम छः से सात मिनट इसे हमें भूनना है। हाई फ्लेम पे, फ्लेम को हाई करके यहाँ पे इसके अच्छे से भुनाई करेंगे। जब तक इसका पानी जो है ड्राई ना हो जाए तब तक हमें इसे अच्छे से भूनना है। इसे हम लगातार चलाते रहेंगे, भूनते रहेंगे ताकि बहुत अच्छे से हमारा जो पानी है वो ड्राई हो जाए। तो देख सकते हैं कुछ इस हद तक हमारा जो है तेल सरफेस पे आ गया है। बहुत अच्छे से इसे मैंने भूना है। तो छः से सात मिनट लगेगा इसे भूनने में। अगर आपका ज़्यादा टाइम लगे तो थोड़ा सा टाइम देके इसे अच्छे से भून लीजिएगा। जब इस तरह का हो जाएगा तब इसमें दो टमाटर को हम ग्राइंड कर लेंगे। टमाटरों में पानी ऐड नहीं किया है मैंने क्योंकि उनकी टमाटरों में भी अपना पानी होता है। अगर आपको टमाटर ग्राइंड करने में दिक्कत हो, अच्छे से ग्राइंड ना हो तो थोड़ा सा पानी डाल के उसे अच्छे से ग्राइंड कर लीजिएगा। तो यहाँ पे इसे भी हमें तब तक पकाना है जब तक जो टमाटर का पानी है वो अच्छी तरह से ड्राई ना हो जाए। तो देखिए बहुत अच्छा सा ये हमारा ड्राई हो चुका है। इसे भी मैंने बहुत अच्छे से भून लिया है। तो यहाँ पे हमें बहुत अच्छे से इन सबको भूनना है। तेल सरफेस पे आ गया है, बहुत अच्छे से इसकी मैंने भुनाई कर ली है। तो यहाँ पे वीडियो के स्टार्टिंग में प्याज, बादाम, काजू का मैंने पेस्ट जो बनाया था उसे ऐड कर देंगे। और मिक्सी के जार में बहुत सारा पेस्ट लगा हुआ था तो थोड़ा सा मैंने पानी डाल के इसमें ऐड कर दिया है। इन सबको भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा देर इसे भी हम पकाएंगे ताकि फिर से जो है अच्छे से ये थोड़ी सी गाढ़ी हो जाए। जब तक इसका जो पानी है ड्राई ना हो जाए तब तक इसे हमें अच्छे से भूनना है। तो देख सकते हैं पानी जो है बहुत अच्छे से ड्राई हो गया है, बहुत अच्छे से इसकी भुनाई हो गई है। तो इस पॉइंट पे मैं इसमें आधा कप के करीब पानी ऐड कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा इसमें हम ग्रेवी नहीं रखेंगे क्योंकि जो chicken angara होती है वो थोड़ी सी गाढ़ी साइड पे होती है, बहुत ज़्यादा उसमें लिक्विड ग्रेवी नहीं होती है। तो इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक दो हाथ पानी को।
और उसके बाद इसे लिड से कवर कर देंगे हम। और लिड से कवर करके लगभग हम इसे 10 से 12 मिनट के लिए ही लो टू मीडियम फ्लेम पे रखेंगे, क्योंकि इसे हमने इतना भुना है, ये भूनते भूनते ही फोर्टी से फिफ्टी परसेंट तक गल चुकी है हमारी चिकन। तो इसीलिए हम इसे ज़्यादा देर नहीं रखेंगे, ज़्यादा नहीं गलाएंगे। तो देखिए 10 से 12 मिनट हमारा कंप्लीट हो गया है। अब इसे खोल के देख लेते हैं। बीच बीच में इसे मैंने एक दो बार चलाया है, तो ज़रूर से बीच बीच में चलाइएगा, नहीं तो ये बॉटम पे सट भी सकती है। तो बहुत अच्छा सा हमारा chicken angara बन के तैयार हो गया है। अब इस chicken angara की लास्ट सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप हमारी बाकी है। तो अब इस टाइम पे हम क्या करेंगे, धनिया पत्ती इसमें ऐड कर देंगे और धनिया पत्ती से भी फ्लेवर आएगा इसमें। तो इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कितनी लाजवाब हमारी chicken angara बन के तैयार हुई है फ्रेंड्स, मुझे कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, आपको देखने ही से पता चल रहा होगा कितनी अच्छी इसकी ग्रेवी हमारी तैयार हुई है। अब क्या करेंगे कि अब जो chicken angara का मेन स्टेप है उसे भी कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक बीच में सेंटर पे मैंने एक कटोरी रखी है। अब इसमें जला हुआ एक कोयला रखेंगे, इसके ऊपर थोड़े से हम रिफाइन ऑयल डालेंगे, अगर आप चाहें तो घी भी डाल सकते हैं। और इसे हम लिड से कवर कर देंगे पाँच मिनट के लिए। आप चाहें तो ज़्यादा देर भी रख सकते हैं, मगर देखिए पाँच मिनट में ही इतनी अच्छी इसमें chicken angara में स्मोकी फ्लेवर आ जाएगा, एकदम लगेगा कि restaurant style chicken angara हमारा बन के तैयार हुआ है। तो इसे अब हम निकाल देंगे और इसे हटा देते हैं और एक इसे हम चला लेंगे थोड़ा सा, उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। आप चाहें तो इसे नान के साथ, पूड़ी के साथ, पराठे के साथ भी सर्व कर सकते हैं, बहुत ही डिलीशियस लगेगी। मैंने इसे पूड़ी के साथ बनाया था और घर में सभी ने इतनी तारीफ़ें की, इतनी तारीफ़ें की, सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। तो आप भी घर में ट्राई करें, सभी की तारीफ़ें पाएँ। बहुत ही डिलीशियस हमारा chicken angara बन के तैयार हुआ है। तो वीडियो पसंद आई होगी तो ये वीडियो को एक लाइक ज़रूर से कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर से शेयर कीजिएगा। एकदम लाजवाब हमारा chicken angara बन के तैयार हुआ है। चलती हूँ इंशाअल्लाह, फिर लौट के आऊँगी एक बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.